व्ल्केन डिवाक चानल मैं साज़ेता आज बहुत बताऊंगी कि अपने ही शांपू से किस तरह से अपने डांडरफ को रिमूव कर सकते हैं डांडरफ के होने ये कई कारण है पर सबसे बड़ा कारण होता है आपकी स्केल्प का ड्राय होना अगर आपकी स्केल्प ड्राय रहेगी तो आपको ड्रांडर्फ होगी ही, कई बार ऐसा होता है, ड्रांडर्फ आपको फंगल इंफेक्शन देख जाती है, क्योंकि गर्मियों में आपको स्वेटिंग होती है, स्वेटिंग और ड्रांडर्फ मिलकर फंगल इंफेक्शन का करते रहें मैं लिए क्या है एक solution मैं बताती हूं आप इस solution में किन चीजों का add करेंगे तो मैं अपने solution में first ले लिए यूँ वन स्पून लेमन जूस और सकीन है यह ओनिन जूस है मैंने ओनिन को ग्रेट करके निकाल लिया है यह अब 2 स्पून यूस करें वन स्पून लेमन जूस एन 2 स्पून जूस ऑनिन को ग्रेट करके आप स्टीनर में उसका जूस निकालले और उस तरह से मैंने ओंड और ब्रेट और व logo अपने त कर तो शुट ले नील्यूज करें ऑर जो शंपू करें आप अपने बालों की length के cording shampoo यूज़ कर सकते हैं इस solution को आप अच्छे से mix करके इसमें आप ख़र अच्छा water भी add कर सकते हैं और इसको add करने के बाद mix करने के बाद अपने scalp को इस तरह से open करके divide करके hairs को इस तरह से आप अच्छे से massage करें अब इस तरह से जगर जगर पूरे head में massage करें और massage करने के बाद इसको एक घंटा अपने head पर रखें अगर आपको onion की smell जादा फिल होती है तो आप आदे घंटे में भी wash कर सकते हैं लेकिन अच्छी result के लिए आप इसको एक घंटा अपने head पर रखें head पर रखने के बाद आप देखेंगे कि एक wash से ही आपको बहुत अच्छे 100% मैं तो कहती हूँ 100% आपको result मिलेंगी क्योंकि मैंने इसको use किया हुआ है तो इसमें में को एक juice में ही में को dandruff इसने खतम कर दिया तो आप इसको प्लीज जरू ड्राइ करें क्योंकि मैंने इसमें onion juice और lemon juice का add किया है onion के अंदर sulfur बहुत जादा होता है जो आपको आपके dandruff की problem आपको hair fall की problem सबसे बचाता है और आपके lemon के अंदर vitamin C होता है जो आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और इसके अंदर coconut oil होता है आपके बालों को most fries करता है इसलिए आपको यह solution 100% result देगा आप इसको use करके मुझे जरूर बता है कि आपको solution कैसा लगा अगर वीडियो अच्छे लगे तो like करें, share करें, subscribe करें मेरे चानल को thank you